कि बिस्मिल्लाइ रख्माद रहीं वस्सलाम वालेकुम रख्मातुलाहिव बरकातुब यह फस्ट यह लेक्चर नम्र ठाटी फाइव जो इस वीडियो पर रहेंगे और जिसके अंदर चैप्टर 3 हम पढ़ रहे थे हैं कि इसके अंदर हमने इसके देख लिया था उस पर दो फोर्सें दग रही होती है डब्लू पर पर रखा हुए जो एंगिल ठीटा बना रहा है होई कॉई भी एंगिल 20-30-40 लेकिन नाइंटी से छोटा होना चाहिए वेट और दो यह इसको डिवाइट कर देंगे रेक्टेमिलों कॉंपोनें डब्लू पैरलल युट्वेन पर वेक्टर में पढ़ लिया कि हम लोग किसी भी चीज़ को पैरलल लुप पर रपेंटर कॉंपोनेंट में क्यों प्रेक करते हैं कि वह किसी एक्सिस पर नहीं रहा हुआ है कि इस पाइब फोर्षेस तो सब्धूंग निल्ट नंगर्ट की तो सब्सक्राइब तो यह जो तो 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 माव फोर्षेस उसके ऊपर बैलेंस आं अलोंग एकण दो फोर्षेस धायरेक्शन में लग रही होती है एक po proud अफ रिक्षन होती रीक्षन होती है क्योंकि वह दोनों पैलेंस हैं तो यानि first अफ रिक्षन जू देम बराबर हैं और डबलू पेरलल हमने फॉर्मॉला ड्राइफ किया दावलू सांटीटा होता है य एक्स पर कितने फोर्स लग रही होंगी टू फॉर्स इस इरेक्टिंग अलोंग वाइड डायरेशन पर वी दो फोर्स लग रही होती है एक डबलू पर पेंडिकुलर और नॉर्मन डेशन क्योंकि दोनों बराबर हैं डबलू परपेंडिकुलर वाथ है डबलू पॉस इटा इक्वेशन वन ओटू यह शो कर रही है कि जब फोर्स ओफ एक्षेन बैलेंस होगी परल्लेल कॉम्पोनेंट से और नॉर्मल येक्षिन बैलेंस होगा पर्पेंडिकुलर केस्ट्थू विन अबजेक्ट मूउव ट्याउन अगर यजएक नीचे आ रहा है इन्یا to क्या होगा अगर अगर अबजेक्ट नीचे आ रहा है तो 2 फोर्स लग रही होती हैं पैरलल कॉम्पोनेंट ओफ ओट होता है और फोर्स ओफ और फट्रिक्षिन होती है क्योंके औब्जेक्ट नीचे आ रहा है तो सेकिंड लॉब मोशन के मताबिक नेट फोर्स बराबर हो जागा डबलू पैरलल माइनस फ्रिक्शन तो इसको नीचा आने से रोक है कि हमने फ्रिक्शन की डैफमेशन पड़ी जो मोशन को पोस्ट करें तो डबलू पैरलल माइनस इस नहीं रहा है ये टॉपिक है इंपॉर्टेंट है दो सवाल या थीन सवाल इसमें स्य बन सकते हैं और जानते हैं लिए कि अधाय में में डब्लू साइटिता माइनस एक्षन दर्फ नदर्फ जीरो हो गई तो में बड़ाब जागा रच्छे डब्लू पर आपके मजी के म से कड्या एप अब पर मोशन लिए क्योंकि अपन्छी तो क्यूंकर यह ग्राविटी गरेविटी को मैनस रागाना तो अब्जेक्ट विल्मूग युनिफॉर्म एक्सलेशन और फिक्ष्ट में अगर में ठीटा कॉंस्ट्रेंट कर देंगे तो वो कॉंस्ट्रेंट एक्सलेशन से फिक्ष्ट्रेंस इंक लाइन पर आगे बढ़ेगा कितने डिसंट बात हो जाकर रुक जाएगा तो जायड से बात अब बात करेंगो फट्रेंट यह जोड़ते हैं तो प्रते रहना पड़ेगा तो साइक्ल केशल अगा प्रते हैं इसका मतलब यह थाट केस है थाट केस का फॉर्मूला हमने क्या पर आता है एक्सेलेशन तो माइनस जी साइन टीटा तो गैविटी नाइन पॉइंट हो गए उस साइन हमारे पाद थर्डी हो गया एक्सेलेशन आगई मैंस 4.9 बस उसके बाद 2 एस इकल टो वी एस पर मैस वी इस पर लगा देंगे तो यहां से ऐसा जाएगा हमारे पास टू एक्सेलेशन अब भी हमने निकाला एस मालूं करना है वी एस जीरो है वी आइए 3.5 है तो 3.5 का स्कॉयर करने को तो 12.5 माने समाय सकेंसे 9.8 के डिवाइट डिस्टन्स आजाएगा 1.25 मीटर इसके और भी नुमारिकल है उनको अदली वीडियो में सॉल्व करेंगे झाल